में दोस्तों इस वीडियो में हम समझेंगे गोटा लफ्ज़ का मतलब क्या है। दोस्तों गोटा लफ्ज़ का एक गोटा एक शॉर्ट फॉर्म है जिसका आ, मतलब लिया जाता है इन दो लफ्ज़ों में गॉट ए या गॉट टू गॉट ए या गॉट टू। अगर गॉट ए का मतलब निकालें दूसरा तो ये गोटा का जो मतलब यहाँ पर गॉट ए है या गॉट टू है ये इनफॉर्मल है ठीक है। इसका जो फॉर्मल मतलब है वो ये है have a या have to ठीक है। आगे हम बात करेंगे कि आपको गोटा इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं और इसे गोटा को हम एग्जांपल की मदद से भी समझते हैं। हमारे सामने दो एग्जांपल है ठीक है। गाट अ सिगरेट ठीक है। एक जुमला है गॉट अ सिगरेट ठीक है। अगर हम इसी जुमले को दूसरे अंदाज से कह, कहना चाहें तो हम कहेंगे have a cigarette ठीक है। गॉट अ सिगरेट सिगरेट पियोगे have a cigarette cigarette पियोगे ठीक है। तो या have a cigarette एक सिगरेट लोगे या सिगरेट पियोगे गॉट अ सिगरेट सिगरेट पियोगे यानी पूछा जा रहा है इसलिए इसके लास्ट में जो है क्वेश्चन मार्क आई है। तो एक बात हमेशा जहन में रखें note gotta is an informal word and it should be avoided in written and spoken formal English. Gotta जो है वो एक इनफॉर्मल वर्ड है, उसे आप कोशिश करें ना तो फॉर्मल इंग्लिश का जो रिटन फॉर्म है ना उसे रिटन फॉर्म में इस्तेमाल करें और ना ही उसे स्पोकन फॉर्म में इस्तेमाल करें, इसका गुरेज़ करें। बजाय इसके आप अगर किसी को कहते हैं कोई चीज़ ऑफ़र करते हैं या एक्स वाई जेड सिगरेट की बात करते हैं, किसी को ऑफ़र करना है कि सिगरेट पियोगे तो गॉटा सिगरेट कहने की बजाय अगर आप have a cigarette कहें तो वो बेहतर है ठीक है। यानी इसका गोटा का इस्तेमाल आपने कम से कम करना है क्योंकि ये एक इनफॉर्मल वर्ड है।